देश्यों पिंजापला चैनल ते तोड़ा स्वाविता जैसे आए हैं वार दी लार्जेस्ट चेन आर्जी हॉस्पिटल्स देश्यों पिंजापला चैनल ते तोड़ा स्वाविता जैसे आए हैं वार दी लार्जेस्ट चेन आर्जी हॉस्पिटल्स जी देवेच शाड़न बेठेने डेक्टर सरजिना ने बहुत कालना कालियां बढ़िया मेंता कितियां और आर्जी दा नाम जड़ा है का अज पंजा ने रोल अदा किता सर स्वागदा तो अधासा डिश्पैक्शिश हो चीए मैं डॉक्टर चानबीर मैं MD Medicine है वैसे पर आर्जी स्टोन नाल मैं 18 साल तो associated है आर्जी स्टोन यूरालोजी दी इंडिया जी सब तो वड़ी चेन है गिया इस सब तो पहले Bombay स्टार्ट होया सी फ फिर इना दे दिली विच ब्रांचीज बनाइया हून दिली विच छे ब्रांचीज आगिया है चार Bombay बाकी लखनवू देरा दून फिर लुद्याना स्टार्ट किता स्तरा साल पहले हून इलुद्याने ती सेकिंड ब्रांच अगिये जेडी के फ्रोज पर और ओड़्टे स कि कहना जो कि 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 नमा इनकलाब जड़ा है का ओस्टाम दोते एस फील्ड चाया सिगा युरोलोजी दे फील्ड दे वेचे और लोगांदली बड़ी सुविता जड़ा है का सवामा देती है और अठारा साल दे सफरतो बाद एचे एक सुपर स्पेक्याल्टी होस्पिटल जड नमा बड़ा है असी फ्रोज पर ऊटते है ए डेफिनिटली नमा ऑस्पिटल है गाँ अठारा साल प्राणे ऑस्पिटल ते नमे ऑस्पिटल जो फरक होंदे हो फरकते है ही सी रूम थोड़े स्पेशियस है गया है एक्यूप्मेंट सेम है उसी यह थे डिपार्टमेंट से किते है बेसिकली युरालोजी लेप्रोशो प्रेमला सी डिलेसिज नेफर्णोजी गनेकोलोजी ए डपार्टमेंट शाओ आसे और किते हैं एस किखरेंट हैका तरु करते हैं लेजर सांव प्रोशिटल जो उम करा महां लैजेर ईकुलीशिंट से अभुटल ब्लादी amendments दन बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हुंदा हुन असी नहीं चीद हैं दिया मिलब करने है नो ओ और एडवांस लेजर है ते पेशेंट दे रिजल्ट होर बैट रहे गए नॉमल सर्जी जना लो काफी अच्छे रिजल्ट है सर कोई सबना सिगा जदो गदूदान दी का जड़ा आया है गा उनना ने एक नमा जड़ा जड़ा तुसी दस्या कि असी नवी टकनीक लेकर आया सिगे होनो टकनीक नू क्योंकि ये अपडेशन वाला आर जी ने हमेशा जो नवी चीज आई अपलाई है डेफिनेटली कोई डाउट नी है गा मैंनू ए दसंट भी कोई शिरम न दिनाल अटैच हो यो आर जी देच बैठके उस सारे बड़े अनरे वीरां दी बहुत लंबी बेल्ट है बड़ी बड़ी चेन है गिया आर जी दी जदों बारों एक बंदा कराके जन्दा सी गा कि अन्दा आर जी चले जाओ फाइव स्टार होटल अरगा होगा ता नू और टर्षय सवीःतर में मिल दें गया है यसी खुद जट है। छहरपांज जड़ेयागा है मेरे सभड़ जडू आप्रेशन है करेया और अटीटों दू भी बहुत जगाना और बड़ें तमल देनाल जड़ेंगे सिवाहों दिया और सारत विशी द्सव बंदा आप आ defick करें तर्टा सानु समय धेनली है सार बहुत बहुत दन्यवाद और गैनी के साथ जो जो जुड़ा होता है उसके लिए ये श्पेशलिस्ट है, ड्रक्सा स्वागत है आपका, हमारे श्पेशलिशों में. थैंक यू, थैंक यू रिमच्ट। अडर्सव क्या कहना चाहेंगे कि RG, जो कि एक ऐसा हॉस्पिटल है, जिसकी चेन, वर्ड क्लास है, और जिसने क्रेक्शन की हुई हैं, बहुत लंबा यहां पर सिवाई RG ने पहले दे चुके हैं, और यह इन्या बिल्डिंग जिसमें इंटर्डूस हुआ है गाइनी, और आपका लंबा एक्सपिरियंस, आपने जिंदगी के बहुत साल जो है गाइनी को दिये हैं, गाइनी कैंसर को दिये हैं, क्या कहना चाहेँगे? मेरे को गाइनी प्रैक्टिस करते हुए 20 साल हो गए हैं, मैंने अपनी MD मानिपाल से करी थी, 2005 में, उसके बाद मैंने SR शिप करी कई हॉस्पिल्स में, टाटर पमोरियल हॉस्पिल से ट्रेनिंग ली कैंसर में, गाइनी के कैंसर में, और उसके बाद मैंने 14 वर्ष ओस्वाल हॉस्पिल में काम किया, और अब मैं RJ Stone हॉस्पिल में आई हूँ, यहाँ पर हमारा मेन मकसद है गाइनी और गाइनी कैंसर की ट्रीटमेंट देना, यह वर्ल्ड क्लास हॉस्पिल है, मुल्टिपल चेंज है, पूरे कंट्री में, आई होब कि मैं यहाँ पर अच्छा काम कर सकूँ. नसे जैसे आपने गाइनी कैंसर की बात करी है, और सर्वेक्स कैंसर जिसका बहुत बड़ा जो है, आजकल हो रहा है, और उसके लिए आप लोग वेक्सिनेशन के लिए, अवेरनेस के लिए लोगों को अवेर करें. देखें, जो cancer cervix है, बच्चतानी के मूँ का cancer, वो लेडिस में सबसे पहले breast cancer है, उसके बाद cancer cervix आता है. तो पूरे cancers में जितने भी लेडिस को cancers होते हैं, उनमें से सिरफ और सिरफ cancer cervix, जो के बच्चतानी के मूँ का cancer है, उसके हम बच सकते हैं. तो उसके लिए एक वैक्सिन बना दी गई है जो के बच्चों को छोटी उमर में ही दे दी जाती है boys and girls दोनों को तो 10 से 15 साल की उमर में बच्चों को वैक्सिनेशन शुरू कर दी जाती है यह वैक्सिनेशन अनबियाही बच्चों में लगाने में सबसे जादा हमारे को फायदा देती है सो तरफ एक यह कैंसर है या जो कैंसर जो यह प्रिवेंट करता है वाइरस के अकॉर्डिंग उसके लिए वैक्सिन बनी है सो वह बहुत अच्छी है और सब को पता होना चाहिए वैक्सिन के बार में ताकि हम यह मुसीबत जहले ही ना यह कैंसर हमारे को हो ही ना तशल से आप ने ब्रिंस गाइब कर उसले की बाद किए क्या क्या कैने की चाहिए कि आज लोगों में वेरतों सबड़ रहे है क्योंकि आउनलाइन मीडिया जो है वो सकरिया है और लोग एक दूसरे से बात करने में अब हिजिक्ते नहीं हैं, क्या कहने चाहेंगे कि ये हॉस्पिटल जो कि एक वर्दान बने गाने आले समय में, क्योंकि आपका 17 साल लंबा, 18 साल एक्स्पिरेंस है, कैंसर में और गैनी में, और ये हॉस्पिटल जिसमें एक इतनी जो इन्फरस्रक्टर है, यहां पर ऐसी मिशिनरी आयात की गई है, जिसके साथ की, जैसे सौने पर सुआगे वाली बात है। सो देखे, कैंसर के वेरनेस बिलकुल बढ़ गई है, और अब हमारी लेडी शर्माती नहीं है, छोटी सी भी गांट कभी चाती में हो, या महीना आने के बाद दुबारा ब्लीडिंग होने लगे, या पानी पढ़ने लगे, तुरंत ही जाके वो चेक अप कराते हैं, सो कैंस बहुत बढ़िया रहते हैं, बहुत तरह के इलाज आगे हैं, तो फर्स स्टेज कैंसर पकड़ना बहुत ज़रूरी है, दूसरा, मैं गाइनेकॉलिजिस्ट भी हूँ, सो लेडीज में ये जो गाईनी की प्रॉब्लम्स आम तोर पर आनी शुरू होती हैं, वो चालिस साल की बात करें गाईनी में, तो RG Stone एक फेमस हास्पिटल है फोर डे केर सरजरीज, लाप्रोस्कोपिक सरजरीज, तो गाईनी में सरजरीज हम ओपन तरीके से भी कर सकते हैं, और दूरबीन दौला भी कर सकते हैं, तो दूरबीन की जो सरजरीज हैं, उसका बहुत फाइदा है, को बहुत फाइदा रहता है, एक तो पेशन्स आके हमारे से आमतौर पर पुछते हैं, जी पीट में टीका तो नहीं लगेगा, तो दूरबीन की सारी सरजरीज पूरा भी होश करके की जाती हैं, और दूरबीन की सरजरीज जो मोटे लोग होते हैं, जिनको शूगर होती है, जिनके बहुत हम टांके नहीं लगा सकते हैं, उपन सरजरी नहीं कर सकते हैं, उनको बहुत फायदा देती है, पेशन्स की रिकवरी बहुत जल्दी होती है, दूसरे तीसरे दिन पेशन्स चलता और घर जाता हो जाता है, तो आर्जी स्टोन का में मकसद है शॉट केर सरजर और घडनी के लिए और टू कैंसर के पेशन्स के लिए जिनको वेर्निस नहीं ती, जिनको पहली सेकंड स्टेज में आते हैं, चलो अगर फॉर्ट स्टेज में बहुत बहुत ही खुशी की बात है कि आज जब हम आर्जी हॉस्पिटल कवर करने आये थे तो हमें सी ओसर के सा इसके दो मेन रीजन्स है पहला तो यह है कि जो आरजी में टेकनलोजी यूज़ होती है वो चाहे आप USA के या कैनेडा के या यॉरोप के बेस्ट आफ दी सेंटर्स में जाएं वो सेम टेक्नोलोजी है जो वहां पे यूज होती वही हाई एंड मेडिकल एक्विपमेंट है जो बेस्ट हॉस्पिटल्स जो दुनिया के उन में यूज होते और वही यहां पे भ पांच ऐसे प्रोसीजर्स हैं जो इंडिया में हमने ही इंटोडियूस की है इन सालों में और आर जी में पेशेंट का जो सैटिस्फेक्शन लेवल है वो बहुत ज्यादा है उसका उसका सबसे बड़ा कारण है ट्रांस्पेरेंसी ज्यादातर पेशेंट्स चाहते हैं कि पेशेंट जल्दी से जल्दी ठीक होके घर जाए मुझे बहुत खुशी होती है बताते हुए कि आर जी में जो सरजरीज होती है उसमें 85% पेशेंट 24 गंटे के अंदर सरजरी करा के घर वापस चले जाता है और वो आर जी का एक सबसे बड़ा यूएस पी है बड़ा स्ट् प्रोस्टेट की हम बात कर लें कोई जमाना था जब प्रोस्टेट को यह लगता था लोगों कि कि प्रोस्टेट के हम पेशेंट करा कर बिलकुल सेफ नहीं है लेकिन आर जी ने ये भूम यहां पर लाए और हमारा लुद्यानवासी आसपास का इलाका आर जी लुद्याना क और इसमें जैसे प्रॉस्टेट की बात करें तो प्रॉस्टेट में आपने नहीं एक जान डाली उस सर्जरी में जिसमें कोई बड़ा चीरे नहीं हैं और लोग जो हैं प्रॉस्टेट का जैसे सर नहीं बताया जो सर हैं उन्होंने भी यहीं से प्रॉस्टेट का क्राकर और च 2005 में भारत में पहली बार होले सरजिरी लाँच की थी और उस से पहले प्रॉस्टेट की सरजिरी जो कंवेंशनल मेथड से होती थी उसमें चीर फार्ड भी होती थी उसमें खून की जरूरत भी पड़ती थी और डिस्चारज होने में 3-5 दिन लग जाते थे लुदियाना में हमने सन 2007 में, पन्जाब में पहली बार होलेप सरजरी, जो प्रोस्टेट सरजरी में एक बहुत ही रिवाल्यूशनरी टिक्नीक थी, वो हमने सरजरी यहां पे लौंच की, होलेप सरजरी के लिए शुरू में हमारे जो एक्सपर्ट इूरोलोजिस्ट थे, वो हमारी उस लेगेसी को और उपर करते हुए, पूरे पंजाब में पहली बार और पूरे नॉर्थ इंडिया में पहली बार लुद्याना में 152 वाट होल्मियम लेजर लॉंच की है, हमने जो टेक्नीक लॉंच की है, ये भी हमने अभी पेटेंट कराई है, इसको M.I.P.S. बोलत यानि पेशन्ट आज आएगा, आज ही ऑपरेट होगा और कल चला जाएगा ज़्यादातर केसे में, तो प्रॉस्टेट सर्जरी में अगले दिन पेशन्ट को भेजना ज़्यादातर केसे में, ये बहुत बड़ा माइल स्टोन है, और अभी पंजाब में ये टेक्नीक के बल प्रस देनी है, प्यार करना है लोगों के साथ, और वोही डॉक्तर जो क्योंकि हम देखते हैं कि किसी भी हॉस्पिटल में, दो साल के बाद डाकटर बदल गया, इन साल के बदल गया, लेकि हम लोग देख रáng हैं कि सतरह स-तरह साल का लमबा एससेशेशन है लोगों का अज के साथ और वो यही है कि आप लोग भी उनको इस जोन में रखते हैं और वो भी उनका भी माइड होता है कि हम आर जी के एक ऐसे शपाई हैं जिन्नोंने सिवा करनी है तो ज़्यदा तार कि अग आर आरे जो डॉक्टर्ज हैं बाकी टीम मेंबर्स हैं हमारे नर्सिंग टीम के मेंबर्स हैं टेकनीशन्ज हैं सब को यह बात बड़ी अच्छी लगती है कि हम लोग बहुत हैं और जब यहां से मरीज डिस्चारज हो के जाते हैं तो बहुत अच्छी बात करके जाते हैं और वो एक ऐसा रिवार्ड है सब के लिए कि उसकी वज़े से ज्यादातर जो डॉक्टर्स हैं ज्यादातर जो नर्सिंग टीम के लोग हैं जो ज्यादातर टेक्निशन्स हैं पैरामेडिक्स हैं वो एक बहुत लंबी असोसियेशन हमा वो कम से कम दस से पंद्रा सालों से यहीं पे काम कर रहे हैं और सभी को यह बात बहुत अच्छी लगती है कि जब भी कहीं वो जाते हैं और बताते हैं कि हम आरजी में काम करते हैं तो बहुत ही रिस्पेक्ट और बहुत ही प्यार के साथ लोग उनसे मिलते हैं सब्सक्राइब कर लें तो हर स्कीम के लिए यहां पर एक लाग से सेल बने हुए हैं जिसमें पेशेंट को बिलकुल भी गवराना नहीं पड़ता ना उसको ऐसे परिशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि आपकी गाइडेंस ही ऐसी है कि आपने जो भी लोग किसी स्कीम के स आते हैं चाहे वो गवर्मेंट का पैसा है वो भी हमने बहुत अश्ची तरह से उनको भी टीट करना है उनको गाइड करना है उनको कागजपत्तर पूरे कराने हैं उनको टेंशन में डालना बलके उनको प्यार के साथ हैंडल करना है तो हमने हमारे रोधियाना के दोनों ही ह और बाकी सारी प्रोसेसिंग, उसके बाद हम मरीज को बोलते हैं कि वो आराम से बैठें, आधा गंटा, एक गंटा, और हमारे पास स्पेशलिस्ट लोग हैं, जो जल्दी से जल्दी उसको अप्रूवल को मंगा के, और पेशेंट की एड्मिशन की फॉर्मैलिटीज पूरी कर रही है, तो कई बार हम यहां से दिल्ली में भी उनके पेपर्स भेजते हैं, और वहां की जो टीम है, वो वहां के जो रिस्पेक्टिव इंशुरेंस आफिसेज हैं, उनमें बात करके जल्दी से जल्दी अप्रूवल निकल बाती है, सर आपका बहुत धन्यवाद हमें बाता था, तो आर जी वाले, शार जी वाले, तो बड़ी खुश हुए हमें कि हम एक सियो के साथ बात कह रहे हैं, आपका हमें समध देने के लिए पापद धन्यवाद सार, बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे मौका देने के लिए कि मैं अपनी बात क्या पाए है, धन्यवा मिर्गी दे दोरे जी दे वेच ब्रेंदियां प्रॉलम्स और एह हॉस्पिटल जड़ा बिल्कुल जदों बंदा माल वे आले बंदे जड़े फ्रोजपुर दाइरिया मुगा दाइरिया फ्रीद कोड दाइरिया बिल्कुल में रोड दे उपर है और उदे नानल सीटी सके हैं होर दे यह सारी अस्वेटियां वेलेबल है गिया और ट्रॉमा सेंटर दे तोर दे उपर एह हॉस्पिटल बहुत वदिया दरीके दिना लोकांदी सिवा करेगा की कहना चाहूँए गर्ग साथ पहला था तो अड़ा बहुत बहुत शुक्रिया के तुसी आके यह साड़ा हॉस्पिटल कवर कर रहे हूँ जिते तक निरॉलोजी दा स्वाल है ना निरॉलोजी दे भी चाज जिदा तसी जिकर कीता है के मिर्गी अदरंग पार्किंसन पुलन्दियां बमारियां यह बहुत कॉमन ने किया हॉदे लिए असी थे आर जी हॉस्पिटल ने एक अनिशियटिव लिता है का उनने निरॉल यह थे फसिलिटी प्रवाइड कर दे है इन हाउ सीटी स्कैन है इस तो बिना जेड़ी तुसी ट्रॉमाली गल कीती है ट्रॉमाली है यह जे यह नहीं सर्विस प्रवाइड कर सकते है क्योंकि ओधिन लिए नियूरो सर्जन प्लास्टिक सर्जन नाल चाही देने के बट है कि मेन रोड दे उपर है एंट्री दे उपर है ट्रॉमा सर्विस एस अस्टाल दे विच होनी चाही दिया है जी देच टाइम जड़ा हैगा बड़ा एक वड़ा रोल अदा करदा उनना पेशेंट्स दे ले भी है ऑस्पिटल वरदा रहेगा जी पैरलाइस दे विच जो म इस तरीके दे नाल डियागनोज दिया पगल कर लिए सिटी स्केन नाल हैगा और नाल ही डॉक्टर से गया डेड़ ज़स टे दे नाल अटैच हैगा प्रशान जड़ा बड़ा प्यारा बच्चा जिने बहुत मेहनत कीती है गिया और उदे नाल नाल दी नाल ही सानु जड़ है और गर्ग साब प्रशान जड़े एफट दे नाल असी पेशन्ट दा पांच जड़ दास मिंट दे विच सीटी स्केन करके उदी रपोर्ट दे सकते है दश को डॉक्टर बंसल जिना दा इड़ा लंबा एक्स्पिरेंस हा सारी संदगी उनना ने निरोदी सेवा किती है त समझ दो बाब सी का इना चीज़ां दा तुसी दो दा अतला के सिंटम्स तो चीज़ां देख लिन दे सिगे और आज सारी मिशिनरी आ गिया कि कहना चाहोगे कि वह एक्सपिरेंस और आज दी नमी टेकनोलोजी जड़ी है कि तुसी नाल दी नाल बदल दे गए टेकनोलोजी बहुत ड्वांस होगी है जिद्धा तुसी देख देख दो मिशीन ना होने दो मिन्ट पहले मैं भी तो नू किया है कि असी जी अमेरिकन मिशीन ना लगाईया ने आटिफिशल इंटेलिजेंस है रोबोट सारे ने सरजरी दे विच गोडे बदलन दे विच रोबोटिक पर देखो इदे नालना हीमन टच काड़ता जा रहे है का हुँझ जदो तो डिकोले पेशेंट आंदा है पेशेंट नू पुछी दे के की तकलीफ है जी तो नू आड अगसा वसी टेस्ट करवाय सी गे जी पहलना हो टेस्ट अनियर पोटा कड़की रखता है तो जड़ा ए कि ते एस टेकनालोजी दे विच डुबदा जा रहे है का पर ए जो तुसी पोट पुछे है का ओ हीमन टाच नू सानू खतम नी होन देना चाहिए था वी आर ओल हीमन फरस्ट मशीना साड़ी हेल्प ली होनी है चाहिए याने मशीना नू सानू रपलेस नी होन देना पुछे बड़ा बदिया लगिया तो हनू मिलके गलबाद करके दर्श को ए हॉस्पिटल एक नूरोलोजी दे लई एक बहुत बड़ा जड़ा हैगा मकाम हासल करेगा अनले समय दे वेच और डकसा बार के जिना दा इना जिना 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 दा लंबा एक्सपिरियंस हैगा क नहीं है कि बड़ा हॉस्पिटल देखे तो हनू यह लगे भी बहुत बड़ा हॉस्पिटल बन गया थे बहुत महिंगे महिंगे लाज होंगे बेलकुल रिजिनाबल जी रेट होंगे दसास और डसा नू समद दे लिए बहुत बहुत दन्यवाद तैंक यू तैंक यू गर्ग साब बहुत अच्छा लगया तो नू मिलके भी बड़े अच्छे त्रीक के नल तुसी ये कंड़क्ट कीता प्रोग्राम तैंक यू वांस अगें यह हमारा डालेसिस यूनिट है और यहां पर हमारी एट बेट्स है डालेसिस की एट बेट्स है और तीन सिप चलती है नाइट में भी जो एमर्जेंसी डालेसिस है वो हम करते हैं और संडे को भी जो एमर्जेंसी डालेसिस होते हैं वो करते हैं और हमारे पास राउंड टॉ में monitorze भी है patient की continuous monitoring के लिए कि में पर जादा तर हमारी जो day care के patient जो procedure वाले patient होते प्लस dialysis की patient जिनको treatment की requirement होती वो patient यहां पर रहते हैं कि full time doctors होते है nurses होते हैं अब बात कर रहे हैं Dr. Vaibhap exe beam लंबे समय से यह यूरोलोजिस्ट स्वायद दे रहे हैं लुद्याना में और अबी RG स्टोन में यह अपनी स्वायद दे रहे हैं डासा स्वाकता आपका हमारी श्पैशे शो में तैंक्यू डासा एंज यूरोलोजी एक ऐसी ब्राँड जिसके बहुत ही कम urologist थे पंजाब में और जैसे जैसे ये problems बढ़ती जा रही है और urologist जो हैं अपने ने आ रहे हैं सिवाएं हो रही हैं और RG hospital जो की एक ऐसा chain है जो world class है उसमें आप सिवाएं दे रहे हैं क्या कहना चाहिए जी बड़ा खुशी होती है when you are in such a good hospital लोगों को पहले idea नहीं होता था स्टोन के साथ उनको treatment कई ideas नहीं थे prostate की problem के साथ कई कई साल वो जूचते रहते थे अब लोगों को early stage पर पता लग जाता है because of better radiology CT scan हो जाता है जल्दी ultrasound easily available हो गए है लोगों को पता लगता है उनकी problem है और वो आज urologist को ढूंडते हैं उनको पता है कि इस problem के लिए हमें specialist के पास जाना है जैसा हम बात कर लें सबसे कड़ी चीज़ की उन लोगों की जो मुर्दाना तागत के साथ पहले उनको ये लगता था कि हम लोग तागत के बाश्याओं के पास जाएंगे और हम लोग एस चीज़ को हासल करेंगे लेकिन जैसे जैसे नौलज बढ़ती जा रही है आउनलाइन मीडिया सकरिया हो रहा है तो अब लोगों को पता है कि ये कि यूरुलिजस्ट है जो हमारी समस्याओं का निदान कर सकता है बिलकुल ये जो मरदाना ताकत की प्रॉबलम है ये लोगों बहुत कॉमनली है और बहुत तेजी से बढ़ रही है बहुत यंग एज के लोग हमारे पास आते हैं और कहते हैं जी हमें एरेक्टाइल डिस्वंक्शन है हमें सेक्स करने में प्रॉबलम आती है पर उनको शरम आती है डॉक्टर के पास जाने में वो यूजली ऐसे रस्टे ढूंडते हैं ऑनलाइन देखते हैं कि कोई दवाई मिल जाए ऑनलाइन किसी बाबा के चक्कर में या किसी अनक्वालिफाइड प्रॉफेशनल के चक्कर में पढ़ जाते हैं जब तक वो हमारे पास आते हैं काफी टाइम निकल गया होता है काफी बार कुछ ऐसे अन नीडिड प्रोसीजर्स करा चुके होते हैं इंजेक्शन्स लगाने लग जाते हैं वो अपने आपको जिससे की बाद में उनकी ट्रीटमेंट में मुश्किल आती है पर क्योंकि अब लोग पड़े लिखे हैं लोग नौलिज आ गई है कि एंडरोलोजिस्ट और यूरोलोजिस्ट के पास जाना है तो हमारे पास आते हैं तो बहुत सारी ट्रीटमेंट आप्शन्स अवेलेबल हैं इसके लिए और इजिली पेशन्ट कॉन्फिडेंटली अब इरेक्टाइल डिसफंक्शन से ट्रीटमेंट पास सकता है तरस जैसे आपने गदुदो की बात कही प्रोस्टेट की बात कही कोई जमाना था कि जब लोगों को ये लगता था कि अगर प्रोस्टेट होगे तो एक बार वो लाइलाज हैं उनको लगता था प्रेशन्स सक्सेस्पूर नहीं हैं लेकिन आर जी जिन्होंने एक ऐसे हॉस्पिटल की चेंज जिन्होंने ये चीज़ें शुरू की थी और एक नया जो करंटी इस विल्ड में लाए थे और आप इसको यहां पर अपलाई करें बिलकुल आर जी स्टोन में हम प्रोवाइड करते हैं लेटेस टेकनोलोजी हॉल्मियूम लेजर के साथ प्रॉस्टेट का इलाज अब हॉल्मियूम लेजर में भी और एडवास्मेंट आई है और आर जी स्टोन ऐसा पहला हॉस्पिटल है जो उस टेकनोलोजी को पंजाब में लेकिया है उसको कहते हैं मिलैप इसमें हम बहुत ही पतली शीट से जिससे की हमें कॉम्प्लिकेशन के चांस बहुत कम हो जाते हैं और प्रॉस्टेट पूरा निकल जाता है पेशेंट का रिकवरी बहुत फास्ट होती है ब्लड लेस होता है और पेशेंट अगले दिन घर चले जाते है दो तेन दिन में कैथेटर रिलीज हो जाता है और यूरिन उनका फ्लो बहुत अच्छा हो जाता है जैसे आप बतारें पहले टाइम पे ये सब आप्शन अवेलेबल नहीं थी आज भी अगर आप किसी छोटे हॉस्पिटल में जाएंगे तो वो पुरानी टेकनीक से जैसे टी यू आर पी या फिर कुछ लोग तो दवाईयां ही देते रहते हैं कई पर दवाईयों से नहीं ठीक हो रहता है तो सर्जन के पास नहीं भेजते है पर आप क्योंकि आर जी में हमारे बास सबसे लेटेस टेकनॉलोजी है और उनकी से हम जो देख रहे हैं कि रिजल्ट्स अर वे बेटर जो पराने टाइम में होते हैं उसके मुकाबले बहुत अच्छे रिजल्ट्स अवेलेबल है बुद्धा सब बहुत दन्यवाद आपका हमें समझ देने के लिए तेंक यू